हुआ है कि असलाम वालेकूम साब वालेकूम स्साथ शाही जी उमेर को मेरे कमरे में बेचो बड़ी साब उमेर साथ तो घर पर नहीं है क्या घर पर नहीं है वो तो कहां है वो तो लड़का घर में टिक कर बैठता ही नहीं कभी दोस्तों की तरफ कभी कहा कभी कहा भाई जान वो दरसल अब जानने हो मेर को घर से निकाल दिया घर से निकाल दिया अगर क्यों मुझे तो खुद यकीन नहीं आ रहा बाद में इतनी बड़ी नहीं थी लेकिन भाई ने घर से निकाल दिया आखिर हुआ क्या वही जो हमेशा होता है फात्मा और उमेर का जगड़ा हुआ था फात्मा ने उमेर का चार्जर इस्तमाल कर लिया था भाई ने उमेर को फात्मा से माफी मांगने का कहा हुआ उमेर ने इंकार कर दिया और भाभी ने घुस्से में आके उमेर को घर से ही निकाल दिया भाईजना पुरानी मनाईएगा लेकिन अगे सब ठीट नहीं है ऐसे जवान आउलाद को कौन घर से निकालता है इतनी बड़ी बात भी नहीं थी हाथ से पहले कब हमारे घर से किसी को निकाला गया ऐसे भाई मैं सब कहना नहीं चाहती है मेरा मकसद अबको परिशान करना भी नहीं है लेकिन भाई वह जो मेर की बहुत फिकर हो रही है कहां है वह किस के साथ है क्या कर रहा है इतनी सी बात पर कौन जवान आउलाद को घर से निकालता है ऐसे बच्चे संभलते तो नहीं है घर से निकाल देने से भाई और बिगड़ते हैं बलके बागी भी तो हो सकते हैं आप परिशान नहों बस वो मेरा मकसद तो उनीर में आप पक्राइब लिए भी तो करते हैं यह रहाओ, आप परे नहीर शे से एक झाल शेता हैं जर एक शे वो मेरा मकसद प्रोच्छान नहीं है और उननीर यो मेरा मकसद उच्ड़प़्दों इज हैं झाल झाल